Hello my dear friends, welcome to our channel 59 code. इस वाले वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं black box extension का यूज़ हम लोग Vs Code में कैसे कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पे इंस्टॉल करेंगे एक extension Vs Code में, जिसका नाम है black box AI,
अच्छा।
जो कि एक extension है एज ए Vs Code में AI, जिस पे कि हम लोग कुछ कमांड देके हम लोग कोड लिखवा सकते हैं, कोड को हम लोग टेस्ट कर सकते हैं मैनुअली, जिस भी लैंग्वेज में आप चाहो सारा कोड आप लिखवा सकते हो इससे। तो हम लोग एक ट्राई करेंगे यहाँ पे सिंपल सा Login Page बनाने का, और इसी black box ai के जरिए। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पे ये देखिए, यहाँ पे हम लोगों ने एक HTML का फाइल बना लिया है और साथ में हम लोग css and JavaScript का भी फाइल बना लेंगे। तो सबसे पहले हम लोग ये css का फाइल हमारा हो गया एंड ये हमारा JavaScript का फाइल हो गया। तो चलिए सबसे पहले हम लोग HTML में आते हैं। अब हमें extension की ज़रूरत है, तो extension के लिए यहाँ extension वाले टैब में जाना होगा आपको। डायरेक्ट आप यहाँ पे क्लिक कर सकते हो, कंट्रोल शिफ्ट एक्स, और यहाँ पे क्लिक करके भी जा सकते हो। अब यहाँ पे जैसे ही आओगे तो आपको बाय डिफ़ॉल्ट इस तरह से रहेगा और यहाँ पे जितने भी इंस्टॉल है वो दिखाते रहेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे हम लोग सर्च करेंगे black box ai. जैसे ही सर्च हो जाएगा, ये एक extension सबसे पहले आपको आएगा जिसका कि 1.3 मिलियन डाउनलोड है। तो इस पर क्लिक कीजिए, है ना, यहाँ पे एक इंस्टॉल का बटन दिख रहा होगा। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पे क्लिक करेंगे और इसको पढ़ सकते हैं कि यूज कैसे करना है, सारा नीचे एक्सप्लेन किया हुआ है। तो ये देखिए हमारा इंस्टॉल हो चुका है। अब हम लोग इसको कर देते हैं कट और आते हैं HTML file में। अब यहाँ पे हम लोग का जो मेन बात है वो black box को ऑटो इनेबल कैसे कर सकते हैं, ठीक है। ऑटो इनेबल मतलब हम लोग एक लाइन का कोड कुछ लिखें और जैसे ही हम लोग इंटर प्रेस करते हैं नेक्स्ट लाइन के लिए, तो नेक्स्ट लाइन में क्या कोड होना चाहिए वो सजेस्ट करेगा आपको। अभी हम लोग देखेंगे भी कैसे करेगा और कैसे क्या होता है। तो इनेबल करने के लिए सबसे पहले हमें यहाँ जाना होगा, नीचे में extension वाले टैब के नीचे में दिख रहा होगा black box, इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे बहुत सारे बटन आ जाएगा। तो यहाँ पे एक दिख रहा होगा आपको कोड ऑटो कंप्लीट, कोड जैसे हम लोग टैब टिपेंगे तो ये और भी सजेस्ट करेगा, ये बता रहा है। तो यहाँ पे एक बटन है इनेबल कोड ऑटो कंप्लीट, इस पर हम लोग क्लिक कर देते हैं। अभी काम कैसे करेगा अभी हम लोग देख लेते हैं। छोटा सा कोड लिख लेते हैं जिससे कि उसको पता चल जाए कि हम लोग किस लैंग्वेज में भी लिख रहे हैं। तो हम लोग यहाँ पे HTML में लिख रहे हैं। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे बॉडी में जैसे ही हम लोग आए तो ये कुछ सजेस्ट करने लगा, ठीक है।
ये अभी पीएचपी सजेस्ट कर रहा है। सबसे पहले यहाँ पे एक डिव ले लेते हैं एंड डिव के अंदर हम वो एक लेफ्ट डिव लेते हैं एंड एक राइट डिव, देखते हैं फिर क्या सजेस्ट कर रहा है। एंड लेफ्ट में हम लोग एक लोगो देंगे, ठीक है, और यहाँ पे R I G H T right, right में देखिए एक यू एल सजेस्ट कर रहा है ये, बट हम लोग यहाँ पे अब क्या करते हैं कि एक नैब ले लेते हैं, नैब बार, नैब बार आ गया। तो ये जो है ये वाला black box यहाँ पे इस तरह के कोड में थोड़ा थोड़ा आपको हेल्प करते रहेगा। अब मेन बात आता है हम लोग को कि चेक करते हैं इसका ये जो पूरा कोड कैसे लिखता है इसके हेल्प से। तो चलिए हम लोग अब लॉगिन पेज की तरफ चलते हैं। तो उसके लिए सबसे पहले हम लोग क्लिक करते हैं कीबोर्ड पे कंट्रोल शिफ्ट पी, हमारा कमांड प्लेट खुल गया यहाँ से। अब अब सेटिंग से भी खुल सकते हो यहाँ से जाके, और यहाँ कंट्रोल पैलेट। अब यहाँ पे क्लिक करने के बाद सबसे पहले आता है black box AI chat, इस पे हमको क्लिक करना है। तो इधर में एक टैब आ जाएगा। तो यहाँ पे अब हम लोग सबसे पहले कोड लिखेंगे, write code to create a login page using HTML, CSS and JS। इतना हम लोग यहाँ पे कमांड लिखने के बाद हम लोग इंटर प्रेस कर देना है। अब जैसे थोड़ा सा हम लोग वेट कर लेते हैं, ये सारा कोड हम लोग लिख के और दे देगा, और उसको हम लोग फिर पेस्ट करके चेक कर लेंगे कि किस तरह का इसने कोड दिया है। तो यहाँ पे देखिए ये कोड जनरेट कर दिया है। ये रहा HTML का कोड, तो हम लोग इसको कॉपी कर लेते हैं और यहाँ पे कंट्रोल ए के साथ सेलेक्ट करके और पेस्ट। ये आ गया HTML and CSS ये रहा। तो css का फाइल तो लिंक है, चलिए ठीक है। अब आते हैं JS, नीचे आ गया जावास्क्रिप्ट का। तो जावास्क्रिप्ट में कौन सा पेज लिंक है वो देख लेते हैं अभी हम लोग। चलिए वो नहीं है तो वो हम लोग खुद से कर लेते हैं। लाइक स्क्रिप्ट, स्क्रिप्ट में हम लोग को स्क्रिप्ट डॉट जे एस है, ठीक है। और यहाँ पे हम लोग जाएंगे जावास्क्रिप्ट में और यहाँ पे पेस्ट कर देंगे। तो चलिए अब इसका काम तो हम लोग का कंप्लीट हो चुका है। अब हम लोग आते हैं HTML file में और राइट क्लिक करते हैं और ओपन विथ लाइव सर्वर करते हैं। अगर आप में ओपन विथ लाइव सर्वर का ऑप्शन नहीं है तो डिस्क्रिप्शन में भी वीडियो हमने डाल दिया है लिंक उसका, और यहाँ पे आई बटन में भी आपको दिख रहा होगा। तो सबसे पहले उसको जाकर सेटअप कर लीजिए। एंड नेक्स्ट यहाँ पे ओपन विद लाइव सर्वर करते हैं तो ये देखिए ये हमें वेब ब्राउज़र पर रीडायरेक्ट कर दिया एंड यहाँ पे ये रहा हमारा Login Page, जो कि सिंपल सा हम लोगों ने तो कोड इसका लिखा नहीं, ये तो सिंपल सा हम लोगों ने यूज किया black box ai का। अब यहाँ पे ये रहा यूज़र नेम और ये रहा पासवर्ड। तो यूज़र नेम में हम लोग लिख लेते हैं कुछ एंड पासवर्ड में कुछ और फिर लॉगिन। इसके आगे का यहाँ पे ऐड किया हुआ है नहीं, इसको हम लोग और डिजाइन कर सकते हैं खुद से भी, ठीक है। तो हम लोग कोशिश करते हैं थोड़ा इसको डिजाइन करने की। तो इसमें क्या है, तो सबसे पहले देखिए क्या इसने लिया, एक फॉर्म लिया है जो कि एक्शन यहाँ पे भी हो रहा है। तो इसको अभी हम लोग को ज़रूरत नहीं है, कहीं पे फॉर्म को हम लोग फॉर्म के डेटा को अभी सेंड करना नहीं है। तो अब हम लोग यहाँ पे जैसे लॉगिन पे क्लिक करते हैं, ठीक है, हाँ, तो अब यहाँ पे देखिए एक इनपुट टाइप टेक्स्ट जो कि ये यूज़र नेम हो गया प्लेस होल्डर उसका, एंड इनपुट टाइप पासवर्ड, इसमें पासवर्ड हो गया प्लेस होल्डर, ठीक है, और एक इनपुट टाइप सबमिट, ये सबमिट टाइप का है एंड वैल्यू इसका लॉगिन है, ठीक है। और ये फॉर्म के अंदर है और यहाँ पे एक हेडिंग है और ये कंटेनर के अंदर है। तो हम लोग सबसे पहले क्या करते हैं, इस कंटेनर को डिव में लेके आते हैं, राइट। अब कंटेनर को डिव में लाने के लिए हम लोग चलेंगे css में एंड यहाँ पे बॉडी में हम लोग दे देंगे display flex, align item center, justify content center. चलिए, तो ये हम लोगों ने किया। अब आते हैं ये जो कंटेनर वाला है, ये वाला, ठीक है, कंटेनर में आते हैं और यहाँ से करते हैं हम लोग display flex, justify content center and align item center. Okay okay, अब बॉडी को हम लोग यहाँ पे दे देंगे मिनिमम हाइट कितना रहेगा, तो हंड्रेड वी एच रहेगा, हंड्रेड व्यू विड्थ। और हम लोग इसको डिस्प्ले करने की तो ज़रूरत अब है नहीं, क्योंकि ये सेंटर में खुद आ गया। देखिए ये सेंटर में आ गया। और यहाँ पे जो है एच ओ एच वन, ठीक है, लॉगिन एंड फॉर्म, ये रहा फॉर्म, ये इनपुट, इनपुट का विथ हंड्रेड परसेंट है, तो इसको हम भी हम लोग करने वाले हैं एटी परसेंट, ठीक है, टेन पी एक्स, ये ठीक है, बॉर्डर ठीक है, इनपुट टाइप सबमिट का, सबमिट का कलर ब्लैक है। अब यहाँ पे हम लोग देखते हैं, अब ये सेंटर में नहीं है, ये वाला जो दोनों है, ये पूरा ये डिव के अंदर का जो कंटेंट है वो सेंटर में नहीं, ये एच वन तो है सेंटर में, टेक्स्ट अलाइन सेंटर की वजह से, लेकिन नहीं है। तो उसके लिए हम लोग क्या करेंगे, डिस्प्ले वाला ये, ये वाला प्रॉपर्टी हम लोग फिर से यहाँ पे इसमें अप्लाई कर देंगे, ठीक है। और इसके लिए हम लोग क्या करेंगे, ये जो रो में आ जा रहा है तो ये हम लोग करेंगे फ्लेक्स डायरेक्शन कॉलम। अब देखिएगा ये आ चुका है सेंटर, सेंटर, सेंटर का, ये सेंटर में तो आया नहीं, तो चलिए हम लोग पहले चेक कर लेते हैं कि ये सेंटर में क्यों नहीं आया है।
ये रहा डिव, ओके ये फॉर्म के अंदर है ना, अब आएगा देखिएगा। आप इसको ऐसे इंस्पेक्ट करके चेक भी कर सकते हो। और ये जो हम लोगों ने सारा प्रॉपर्टी लगाया, इसको अगर हम लोग फॉर्म वाले में लगा दें तो ये आ गया सेंटर में, राइट, आ गया सेंटर में। अब यहाँ पे हो गया, यहाँ पे हो गया, और ये हो गया लॉगिन का। तो ये सिंपल सा पेज इसने बनाया है। अब हम लोग एक और चीज़ क्या करते हैं, इसको हम लोग ना बॉर्डर दे देते हैं, बॉर्डर दे देते हैं हम लोग फाइव पी एक्स का सॉलिड हम लोग दे देते हैं, सपोज से डार्क ब्लू, डार्क ब्लू दे देते हैं, डार्क ब्लू आ गया। अब यहाँ पे ये थोड़ा चिपक गया है, राइट, तो हम लोग यहाँ पे पैडिंग पहले देते हैं, पैडिंग हम लोग देंगे ट्वेंटी पी एक्स, ये आ गया padding. But, but problem is like login page जो है इससे बाहर है, राइट। तो हम लोग क्या करते हैं, सिंपल सा Login Page को भी फॉर्म के अंदर यहाँ पे ले ले आते हैं। ये देखिए ये आ गया फॉर्म के अंदर, ठीक है। अब इसको हम लोग यहाँ पे फॉर्म,
ऐसे ये देना यहाँ पे ज़रूरत भी नहीं था फॉर्म, और फॉर्म में भी हम लोग क्यों दिए हैं, क्योंकि यहाँ पे ये जो एच एच वन है वो फॉर्म के अंदर है, तो पर्टिकुलर इसी वाले एच वन पे ये जाके जो भी इफेक्ट है और जो भी css की प्रॉपर्टी है वो लगेगा। अगर कोई और एच वन कहीं पे हम लोग यूज करते और सिंपल एच वन पे लगाते तो वहाँ पे हमारा दिक्कत कर देता है, क्योंकि वो सिंपल सारा एच वन पे एक ही इफेक्ट अप्लाई हो जाता। तो इसीलिए हम लोग यहाँ पे टैग के अंदर जाके एच वन पे लगाए थे।
बॉर्डर रेडियस हो जाएगा ट्वेंटी पी एक्स, ये देखिए, और फाइव के जगह पे आप कुछ कम भी कर सकते हो, बट ठीक है। तो ये सिंपल सा हम लोगों ने Login Page बनाया blackbox ai की हेल्प से। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा ये कमेंट बॉक्स में बताइएगा, और चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि कोई भी अगर नया वीडियो अपलोड हो तो सबसे पहले नोटिफिकेशन जाए। और किस तरह का नेक्स्ट वीडियो बनाना चाहिए आप लोग कमेंट में ज़रूर से बताइएगा। तो हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी और न्यू टॉपिक के साथ।